चैप्टर है सर corporate account, आप ये चैप्टर कर लेते हैं डेफिनेटली पास हो जाओगे। और ये आज के और एग्जाम के अकॉर्डिंग मैं बता के चल रहा हूं, आप बिल्कुल डेफिनेटली पास हो जाओगे। Thank you.
हाँ जी, हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? बहुत दिनों बाद मैं एक वीडियो लेके आया हूं आपके लिए। वैसे क्लासेस तो रेगुलर बेसिस पे मैं अपलोड कर रहा हूं, दो दो क्लासेस भी अपलोड कर रहा हूं आप सभी बच्चों के लिए, लेकिन <clears throat> फिर भी कुछ बच्चों का कहना है सर लॉ की भी क्लास अपलोड कर दो, तो डेफिनेटली अब लॉ की क्लास भी रेगुलर बेसिस पे आने लग जाएगी आपके पास। उस टाइम पे मैं रिकॉर्डिंग कर रहा था, अब कुछ पार्ट रिकॉर्डिंग हो गया तो मैं रेगुलर क्लास पे डाल दूंगा लॉ की भी। कुछ बच्चों का ना ये कहना था कि सर आप ना एक बार ऐसा करें कि कुछ ऐसा बता दो कि कॉर्पोरेट में पास हो जाए, मतलब कुछ ऐसे चैप्टर्स बता दो, कुछ ऐसे टॉपिक्स बता दो जो कर लें कॉर्पोरेट के अंदर पास हो जाएंगे। तो मैं आज की वीडियो में आपसे डिस्कस करने वाला हूं वो चैप्टर, वो पॉइंट्स जिसको करने के बाद आप एग्जाम में पास हो सकते हो। वैसे हालांकि अभी बहुत टाइम है आपके पेपर के लिए, देखा जाए तो पंद्रह और एक महीना पूरा है। तो मैं आप सभी बच्चों से एक ही रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, पूरा मंथ है, डोंट, आप आराम से स्टडी करिए, पूरा सिलेबस हो सकता है स्ट्रेटेजी वाइज। और जितने भी बैचेस हम ले रहे थे लाइव क्लासेस में, जो भी बच्चे ले रहे होंगे वो भी देख रहे होंगे वीडियो, मंडे के बाद उन पे स्टार मार्क लगने लग जाएगा कि जैसे एक चैप्टर के तीस क्वेश्चंस हैं तो तीस क्वेश्चंस में से हम सिर्फ पंद्रह ही क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट बताएं, जिससे कि पूरा चैप्टर कवर अप हो जाए। तो आपके फास्ट ट्रैक बैच और नॉर्मल बैच में भी स्टार लगने लग जाएगा। <clears throat> ठीक है, तो आज का एजेंडा है sir corporate. Sir corporate में क्या क्या पढ़ा जाए जो कि हम इजीली पास हो सकते हैं और वो आसान भी हो। बच्चों का कहना है वो आसान भी हो, क्योंकि सबसे बड़ी समस्या पता क्या मानता हूं मैं <clears throat> मैं मेजर इशू पता है क्या मानता हूं, आपकी गलती बिल्कुल भी नहीं है, गलती है हमारा थोड़ा एजुकेशन में जॉब। अगर हमें गवर्नमेंट ये श्योरिटी दे दे और ये पक्का कर दे कि सर आप ग्रेजुएट हुए आपको जॉब मिल जाएगी, जैसे फॉरेन कंट्री में क्या होता है ग्रेजुएट हो गए तो आपको जॉब मिल जाएगा, सेम कुछ ऐसा कर दे, क्योंकि वहां हमें प्रैक्टिकल भेजा ही नहीं जाता। मैं बाहर की कुछ अलग बातें कर रहा हूं, बाहर की कंट्री में एक मेरे से मिलने आए ऑस्ट्रेलिया के, उन्होंने कहा सर हमारे यहाँ पे ऐसा होता है कि जो बच्चा पढ़ रहा होता है ना तो उनको लिखने और पढ़ने का काम कम देते हैं, उनको क्या करते हैं भेज देते हैं कहाँ पे, ट्रेनिंग पे, और जो ऑर्गेनाइजेशन ट्रेनिंग पे रखता है उनको टैक्स में छूट देते हैं। तो ऑर्गेनाइजेशन क्या करता है, टैक्स बचने के लिए नए बच्चों को अपने पास रख लेता है। तो भैया कुछ ना कुछ तो ऐसा सिस्टम होना चाहिए। मानता हूं कि जो हमारा स्टडी करिकुलम है बहुत बढ़िया है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन सर इसके साथ साथ ना आपको <coughs> इसके साथ साथ प्रैक्टिकल नॉलेज देना बहुत जरूरी है, बहुत बहुत जरूरी है सर प्रैक्टिकल नॉलेज देना। किसी फैक्ट्री में, ऑफिस में, जिसे इंटर्नशिप बोलते हैं, आर्टिकलशिप होना चाहिए। और <clears throat> इसी वजह से श्योरिटी नहीं होती जॉब की, तो बच्चे लास्ट टाइम पे पढ़ते हैं। अब मैं किसकी गलती बोलूं किसकी नहीं, मैं तो देखो <clears throat> ये चाहता हूं कि सभी बच्चों को पढ़ करके पास हो, सिर्फ इंपॉर्टेंट पॉइंट पास ना हो करके, मेरा यही मानना है। अब मैं कुछ चैप्टर बता रहा हूं, इन चैप्टर को कर लीजिए और बहुत जल्दी कर सकते हैं, उसके अकॉर्डिंग हम आगे लेके चलेंगे। सर कौन कौन से चैप्टर? एक आपको करना है शेयर कैपिटल, जो इंपॉर्टेंट है उसकी बात कर रहा हूं। एक करना है रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर, एक करना है सर आपको रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर के बाद अगला चैप्टर करेंगे आप बायबैक। तीन चैप्टर ये आप करिए। फाइनल अकाउंट आप करिए, cash flow statement, important chapter बता रहा हूं जिसमें से पेपर आएगा, आप करिए। और आसान वाले भी हैं ये सारे चैप्टर। वैल्यू ऑफ शेयर्स आप करिए, वैल्यू ऑफ गुडविल, और ये दोनों प्रोग्राम और ऑनर्स दोनों सिलेबस तो सेम ही है। आप करिए रिकंस्ट्रक्शन, साथ के साथ आप लास्ट वाला थ्योरी वाला चैप्टर करके जाइए जो है कॉर्पोरेट, जिसके अंदर हमारा सी एस आर है, corporate social responsibility financial reporting का है, लास्ट यूनिट है, वो करके जाएंगे। सर अगर आप इतने चैप्टर कर लेते हैं ना, तो मैं अगर बताऊं आपका पेपर नाइंटी का आ रहा है तो नाइंटी में से आप इजीली सेवेंटी मार्क्स तो गेट करेंगे ही। अगर इतने चैप्टर कर लेते हैं तो नब्बे में से सत्तर नंबर गेट कर लेंगे आप। अब सर पढ़ना कैसे है, कैसे करना है ये भी बता दीजिए, <clears throat> और कौन से चैप्टर को पहले पिक करें। तो मेरा सजेशन होगा आप सीक्वेंस से लेके चलिए, बहुत बेटर रहेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगा। पहले आप ये करिए, फिर ये करिए, फिर ये करिए, ठीक है। अब फाइनल अकाउंट और कैश फ्लो में पहले आप कैश फ्लो करिए और फाइनल। अगर आपने ये वाला पॉइंट लड़ झगड़ के, थोड़ी मेहनत करके, थोड़ी दिक्कत सह के अगर ये वाली चीजें आपने कर ली ना, तो मान के चलिए इन चैप्टर में कोई जान नहीं बचता। फिर आप इस यूनिट को चाहे फिर आप इसको उठा लीजिए बेशक से, फिर आप इसको ले लीजिए, और लास्ट वाला पार्ट थ्योरी का है, ये करके जाइए। तो मैंने कहा नब्बे नंबर का पेपर आता है, नब्बे में से आपके सत्तर नंबर कहीं नहीं जाएंगे अगर आप इन चैप्टर को कर लेते हैं। साथ के साथ कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है जो कि मैंने अभी कराए नहीं तो मैं उसकी बात नहीं करूंगा।
उसमें से दो दो पांच पांच नंबर के क्वेश्चंस आ सकते हैं। मैं पहले इसकी बात कर लूं तो होपफुली आपको थोड़ा समझ में आया होगा कि क्या टॉपिक्स करने हैं जिसमें से पेपर में आता है, क्योंकि बहुत बच्चे पूछते हैं। और आप मेरे चैनल पे जाके देखिएगा ना तो ढेरों स्टडी प्लान मिलता है, बहुत सारे, खूब सारे बच्चे पूछे हैं सर पुरानी वीडियो कर लें, ये कर लें, वैसे कर लें। तो मैं उन बच्चों को कहूंगा पुरानी वीडियो पुराने पैटर्न पे भी था, नई वीडियो नए पैटर्न पे था, क्योंकि मैं पुरानी वीडियो के फेवर में नहीं रहता। जो मुझे लगता है कि पुरानी वीडियो काम आ सकती है उसको मैं दोबारा डाल देता हूं। अदरवाइज मैं क्या करता हूं, नए सिरे से सारा काम मैं स्टार्ट करता हूं और नए सिरे से वीडियो डालता हूं। तो आपको जो लेटेस्ट वीडियो आज का है, डेट जरूर देख लें कि ये स्टडी प्लान कब का है, तो उसी के हिसाब से मैं एग्जाम की बात करता हूं। कुछ बच्चे ऐसे हो सकते हैं पुरानी स्टडी प्लान को देख रहे हैं, पुराना पढ़ने का तरीके के पैटर्न को देख लें, पिछले साल वाला देख लें, वहां पे सिनेरियो कुछ और था। हम जो आपको मैं बताता हूं वो टाइम के हिसाब से मैं चैप्टर बताता हूं, ना कि आपको ऐसे बताया जा रहा है क्योंकि अब मान लीजिए दस दिन पहले है तो मैं दस दिन पहले भी उन बच्चों के साथ खड़ा रहूंगा जो कि इतना बता दूं कि अच्छे से पास हो जाए। अभी एक महीने का टाइम है तो मैं एक महीने के हिसाब से बता रहा हूं, ये कर लीजिए। और इसको करने में आपको ज्यादा से ज्यादा बीस दिन लगना है। आपके मेरे यूट्यूब चैनल पे सारी की सारी क्लासेस अवेलेबल है, आप जाके देख सकते हैं और कर भी सकते हैं, और रेगुलर बेसिस पे मैं क्लासेस डाल भी रहा हूं। अब रही बात, कुछ बच्चे कहते हैं कि सर <clears throat> old new हमें समझ नहीं आ रहा है, कंफ्यूजन हो रहा है, तो मैं उन बच्चों को कहूंगा कि आप YouTube पे सारी क्लासेस है, नो नीड टू बाय। फिर भी कुछ बच्चों को लगता है कि लाइव क्लास में कुछ डाउट सेशन वगैरह होते हैं इसके अंदर, क्योंकि रेगुलर क्लास चल रही है, डाउट होता है। तो मैं उनसे कहना चाहूंगा उन बच्चों को कि साहब आप हमसे क्लास ले सकते हैं, फास्ट ट्रैक बैच है। फास्ट ट्रैक इसके अंदर मेनली क्या है, यूट्यूब और इसमें फर्क क्या रख रहा हूं मैं, यूट्यूब पे शेयर कैपिटल के टोटल पच्चीस से तीस वीडियोस हैं शेयर कैपिटल के, यहां पे हमने उसको काट के दस वीडियो कर दिया। सर दस वीडियो कैसे कर दिया, है पूरे के पूरे तीस वीडियो, लेकिन स्टार मार्क कर दिया सिमिलर टाइप के जो क्वेश्चंस हैं, क्योंकि मैं यूट्यूब पे और एप्लीकेशन पे कोई भेदभाव नहीं रखता, मैं पूरे के पूरे क्वेश्चंस डालता हूं। तो सिमिलर टाइप के जो क्वेश्चंस हैं प्रैक्टिस के लिए जो करवाए जा रहे हैं उस पर एक ही क्वेश्चन मैं दे रहा हूं ताकि बच्चा एक क्वेश्चन करे और हो जाए। और पूरा का पूरा चार्ट करवा रखा है कि इस चैप्टर में से ये वाले टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है और इस वाली क्लास में मिलेगा, पूरा एकदम चार्ट मैप के हिसाब से मैंने उस पर बना दिया है। तो फास्ट ट्रैक बैच ज्वाइन कर सकते हैं। लॉ की भी क्लासेस चल रही है। अब लॉ वाले बच्चे बोल रहे हैं सर थ्योरी की क्लास है, ऐसे है वैसे है, ये है वो है, बहुत सारी चीजें पूछ रहे हैं। तो मैंने कहा भैया फास्ट ट्रैक बैच का कुछ बच्चे प्राइस भी पूछना चाहते हैं, तो फोर डबल नाइन का था फास्ट ट्रैक बैच, अब लास्ट टाइम बचा है लॉ, तो मैंने कहा भैया इतनी कॉस्ट हो जाएगी बच्चों की लॉ में, मैं तो चाहता हूं कि सभी बच्चे अच्छे नंबर से पास हो जाए और आपका कोर सब्जेक्ट है दोनों। तो मैं आपको अनाउंसमेंट करता हूं, जो बच्चा एनरोल होना चाहता है आपको ये दोनों सब्जेक्ट लॉ और corporate account, दोनों के दोनों सब्जेक्ट, दोनों के दोनों सब्जेक्ट कॉर्पोरेट कंपनी लॉ और corporate account आपको ये प्रोवाइडेड हो जाएगा फाइव फोर्टी नाइन में, मात्र पांच सौ पचास में दोनों के दोनों कोर्स। जिसको इंडिविजुअली लेना है इंडिविजुअली ले सकता है। और मैं कह रहा हूं यूट्यूब पे तो मैं पढ़ा ही रहा हूं, यूट्यूब पे जिसको पढ़ना है जरूरी नहीं है आपको पैसे खर्चने की।
दोनों चीजें हैं, बस फर्क ये रहेगा यूट्यूब पे बाद में डलती है वीडियो, लाइव के अंदर जैसे हम लाइव के अंदर लेते हैं तो इंस्टेंट मिल जाता है बच्चों को। लाइव क्लास के अंदर बच्चों को डाउट सॉल्व का मौका मिलता है, उनके क्वेश्चन जो व्हाट्सएप पे आते हैं उनका रिप्लाई मिल जाता है। यूट्यूब पे थोड़ा सा डिले होता है क्योंकि यूट्यूब पे समझने में ही टाइम लग जाता है, उसके अंदर वॉइस एस एम एस वगैरह की फैसिलिटी नहीं होती, तो इस तरीके से थोड़ा सा दिक्कत है। तो होपफुली आपको मदद मिलेगा। मैं अगेन कह रहा हूं कि don't be late, आप ज़्यादा लेट मत होइए, अच्छे से पढ़ना स्टार्ट करिए, अच्छे से स्टार्ट कर दीजिए। ये चैप्टर है सर corporate account, आप ये चैप्टर कर लेते हैं डेफिनेटली पास हो जाओगे। और ये आज के और एग्जाम के अकॉर्डिंग मैं बता के चल रहा हूँ, आप बिल्कुल डेफिनेटली पास हो जाओगे। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपने बहुत सारे दोस्तों को बताइए, देखिए क्योंकि मेरे चैनल का सब्सक्राइब, मेरे चैनल पे व्यूज, मेरे चैनल पे बहुत सारे बच्चे पढ़ते हैं, व्यूज बहुत होते हैं, ऐसा नहीं है कि व्यूज नहीं होता, लेकिन फिर मैं भी आपसे बोलना चाहूंगा कि आप मदद करिए दोस्तों की, सब्सक्राइब करिए। आप तो सब्सक्राइब कर ही रखा है आपने चैनल की, मैं आपसे नहीं कह रहा, मैं उन बच्चों से कहना चाहता हूं आप अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए कि हाँ यहाँ पे क्लासेस अवेलेबल है, आप पढ़ सकते हो इसको। क्योंकि शायद पता है क्या होता है कि बहुत सारे बच्चों की ना बहुत सारी प्रॉब्लम होती है। सर मैं बोल दूं कि भाई तू नहीं पढ़ रहा, ये गलत बात है। इतने सारे इश्यूज हैं, उनके घर पे कुछ इश्यूज रहे होंगे, हेल्थ इश्यूज रहा होगा, मकान शिफ्ट हो गया, कोई ट्रेजेडी हो गया जिसकी वजह से नहीं पढ़ पाया है। तो मेरी वीडियो अगर थोड़ी सी भी वैल्यू रखती है ना, अगर एक बच्चे का एक एग्जाम पास हो जाए तो मेरे लिए वो बहुत बड़ी बात है। तो इसलिए दोस्तों को शेयर करिए, उन सभी बच्चों तक ये बातें जानी चाहिए जिनको ये नीड है, ठीक है ना। जो कोचिंग पढ़ रहे हैं आप वहां पढ़िए और उसके अकॉर्डिंग चलिए। Again thank you so much. थोड़ी लंबी वीडियो हो गई इधर उधर की बातें करने में, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर।